हेलो एवरीवन, EXAM WARRIOR में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है कि हम लोग Bihar shikshak Bharti से संबंधित सिक्स टू एट के लिए SST के practice set को कर रहे हैं। तो आज हम उसी को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम Kiran publication के practice set नंबर तीन के प्रश्नों को देखेंगे। इसके पहले के वीडियो हम इसके दो सेट को कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, अधिमिलन प्रपत्र पर हस्ताक्षर करने वाला निम्नलिखित में से पहला कौन था? अधिमिलन प्रपत्र मतलब विलय पत्र पर, विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने वाला निम्नलिखित में से पहला कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, त्रावणकोर का दीवान। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। त्रावणकोर भारत में कब शामिल हुआ था? तो 30 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में शामिल हुआ था। और उस समय वहां के दीवान कौन थे? तो सीपी रामा स्वामी अय्यर थे। ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। हैदराबाद को भारत में कब मिलाया गया था? तो ऑपरेशन पोलो के तहत 17 सितंबर 1948 को। कब? 17 सितंबर 1948 को ऑपरेशन पोलो के तहत भारत मिलाया गया था हैदराबाद को। ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। देसी रियासत थे ये। अगला प्रश्न है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में दांडी यात्रा को किसकी शुरुआत माना जाता है? दांडी यात्रा को किसकी शुरुआत माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, सविनय अवज्ञा आंदोलन। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। दांडी यात्रा की बात करें, इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930 तक यह चला था। और 6 अप्रैल को गांधी जी ने नमक कानून को तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। और सब ये जो है कहां से शुरू हुआ था दांडी यात्रा? तो साबरमती से शुरू हुआ था। ठीक है, कहां से? साबरमती से। हम बात करें स्वदेशी आंदोलन की। स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो 7 अगस्त 1905। कब? 7 अगस्त 1905 को बंगाल विभाजन के विरोध में इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, होम रूल आंदोलन कब हुआ था? तो आपका ये 1916 में हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित घटनाओं को काल क्रमानुसार रखिए। ठीक है, पहले देखते हैं सर विंस्टन चर्चिल की मृत्यु। सर विंस्टन चर्चिल की मृत्यु, ये, अ, यूके के क्या थे? प्रधानमंत्री थे। इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो 24 जनवरी 1965 को इनकी मृत्यु हुई थी। अलास्का यूएसए का उनचासवां राज्य कब बना था? आपका बना था 3 जनवरी उन्नीस सौ उनसठ को यह बना था। और चीन और पाकिस्तान ने सीमांत संधि पर हस्ताक्षर कब किए थे? तो आपका ये उन्नीस सौ तिरसठ में किए थे। और यूएसएसआर द्वारा पहला भूमि उपग्रह स्पुतनिक वन छोड़ा गया था। इंपॉर्टेंट है, ये कब छोड़ा गया था? तो आपका 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को यह छोड़ा गया था। ठीक है, तो इसको इस हिसाब से आप मिला लीजिएगा। अगला है, हड़प्पा स्थलों की खुदाई में निम्नलिखित में से क्या नहीं मिला? हड़प्पा स्थलों की खुदाई में निम्नलिखित में से क्या नहीं मिला? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, शिखर सहित मंदिर यह नहीं मिले हड़प्पा से। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी नालियां और कुएं, धान्यागार, ये सब आपका वहां से प्राप्त हुआ था। अच्छा, हड़प्पा की खोज किसने की थी? तो 1921 में दयाराम साहनी ने की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृतिक भाषा का प्रयोग किया है? ये अक्सर पूछा जाता है। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृतिक भाषा का प्रयोग किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, इसका राइट आंसर हो जाएगा मगधी। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से मगधी प्राकृतिक भाषा का प्रयोग किया है। और अगर लिपि पूछा जाए तो ब्राह्मी लिपि, कौन सी? ब्राह्मी और खरोष्टी लिपि पूछा जाता है। अशोक के जो अभिलेख किसमें? तो ब्राह्मी लिपि और खरोष्टी लिपि में प्राप्त हुए थे। अगर बात करें खरोष्टी लिपि में तो आप दो ध्यान रखिएगा, सहबाजगढ़ी, सहबाजगढ़ी और मनसेरा अभिलेख ये आपका खरोष्टी लिपि में थे, बाकी जो है सब ब्राह्मी लिपि में थे। ठीक है, और बात करें हम सर ए कूना, सर ए कूना जो कंधार में है आपका अभिलेख, ये जो है ग्रीक एवं अरमाइक भाषा में प्राप्त हुए थे। किसमें? ग्रीक एवं अरमाइक भाषा में यह प्राप्त हुए थे। बाकी जो है किसमें? प्राकृतिक भाषा में ये थे। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और जो अशोक के कितने अभिलेख? शिलालेख, चौदह शिलालेख। चौदह शिलालेख में आपका तेरहवां शिलालेख ध्यान रखिएगा। तेरहवां शिलालेख जो है इसमें कलिंग के युद्ध का वर्णन है। ये पूछा जाता है अक्सर कि कलिंग का युद्ध का वर्णन जो किस शिलालेख में? तो तेरहवें शिलालेख में। ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगर भाषा पूछा जाए तो प्राकृतिक भाषा में, ठीक है, लेकिन ये सर कूना जो है ये ग्रीक एवं अरमाइक भाषा में है। और बाकी जो है लिपि पूछा जाए तो ब्राह्मी लिपि और खरोष्ठी लिपि। खरोष्ठी लिपि में दो आप ध्यान रखिएगा, सहबाजगढ़ी और मनसेरा अभिलेख। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्र स्वतंत्र भारत में प्रथम भाषा राज्य का गठन किया आ, किया गया था, यानी भाषा के आधार पर पहला राज्य कौन सा बना था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। कौन सा? ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर पहला राज्य बना था। कब बना था? तो आपका एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को बना था। कब? एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। भाषा के आधार पर पहला राज्य अक्सर पूछा जाता है ये, तो आंध्र प्रदेश। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राजपूत शासक ने प्रसिद्ध शहर भोपाल की स्थापना की थी? भोपाल की स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, इसका राइट आंसर हो जाएगा राजा भोज ने किसकी? भोपाल की स्थापना की थी। राजा भोल भोज जो है मालवा के परमार वंश से पूछा जाता किस वंश से? तो आपका ये परमार वंश से संबंधित थे। इन्होंने अपनी राजधानी धार को बनाई थी। राजधानी क्या थी इनकी? धार। और इन्हें कविराज भी कहा जाता है। ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है कविराज किसे कहा जाता था? तो आपका राजा भोज को। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस घटना ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल सूबे का वास्तविक स्वामी बना दिया? बंगाल सूबे का वास्तविक स्वामी किस घटना ने? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बक्सर की लड़ाई। बक्सर की लड़ाई ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कब हुआ था? तो आपका ये सत्रह में हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो अंग्रेज, अच्छा अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? तो हेक्टर मुनरो ने किया था। ठीक है, हेक्टर मुनरो। और किसके बीच हुआ था? तो आपका बंगाल के नवाब मीर कासिम, ध्यान सुनिएगा, बंगाल के नवाब मीर कासिम, अवध के नवाब सुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना के बीच हुआ था। कब हुआ था? सत्रह में हुआ था। और बक्सर की लड़ाई को इसे निर्णायक युद्ध भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसे निर्णायक युद्ध कहा जाता है। और इलाहाबाद की संधि इसी के बाद हुई थी, ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। झेलम नदी के किनारे प्रसिद्ध वितिस्ता का युद्ध किन शासकों के बीच हुआ था? वितिस्ता का युद्ध किन शासकों के बीच हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन टू, पोरस और सिकंदर के बीच। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसे जो है हाइडे स्पीच का युद्ध कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हाइडे स्पीच का युद्ध कहा जाता है। और ये किस नदी के किनारे हुआ था? तो झेलम नदी के किनारे हुआ था, इसीलिए जो है इसे झेलम नदी का युद्ध भी कहा जा, कहा जाता है। और ये कब हुआ था? आपका 326 ईसा पूर्व में यह हुआ था। किसके बीच? पोरस और सिकंदर के बीच यह हुआ था। इसमें विजयी कौन रहा? तो आपका इसमें सिकंदर विजयी रहा था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ब्रिटिश साम्राज्यवाद साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया, जिसे आप धन निष्कासन का सिद्धांत कहते हैं। धन निष्कासन का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option two, Dada Bhai Naoroji. Option two इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दादा भाई नौरोजी अपनी पुस्तक poverty and un British rule in India, क्या नाम पुस्तक का? Poverty and un British rule in India, किसकी पुस्तक है? तो दादा भाई नौरोजी की पुस्तक है। इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। दादा भाई नौरोजी को क्या कहा जाता था? तो क्या कहा जाता है? वयोवृद्ध कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है? आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन वन, सच्चिदानंद सिन्हा को आधुनिक बिहार का निर्माता कहा जाता है। अच्छा, क्यों कहा जाता है? क्योंकि उन्होंने बिहार को बंगाल से अलग करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अच्छा, बंगाल से बिहार अलग कब हुआ था? तो आपका 1912 में हुआ था। आप सभी को पता होगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित व्यक्तियों का उनके उपनामों के साथ मिलान कीजिए। देखते हैं, जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण को किस नाम से जाना जाता है? इनका उपनाम क्या है? तो इनका उपनाम है आपका लोकनायक। क्या कहा जाता है इन्हें? इन्हें लोकनायक के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और बात करें अगर C F Andrews, C F Andrews को किस नाम से? तो आपका दीन बंधु के नाम से। किसे? सी एफ एंड्रूज को कहा जाता है। दादा भाई नौरोजी अभी बताया, तो grand old man of India किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है, सभी को पता है। आगे बढ़ते हैं, अगला है, निम्नलिखित में से भारत से गिरमिटिया श्रमिकों के प्रवास के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ध्यान रखिए, इसमें पूछ रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। गिरमिटिया मतलब एग्रीमेंट होता है एक तरीके से। पहला कह रहा है उन्नीसवीं सदी में हजारों भारतीय मजदूर विश्व भर में वृक्षारोपण, खदानों और सड़क और रेलवे निर्माण परियोजना में काम करने गए थे, सही है। दूसरा है अधिकांश गिरमिटिया मजदूर अधिकांश गिरमिटिया मजदूर उत्तरी और पश्चिमी भारत के वर्तमान क्षेत्रों जैसे पंजाब, हरियाणा, गुजरात और राजस्थान से आए थे। यही गलत हो जाएगा, ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये वर्तमान क्षेत्र पंजाब, हरियाणा, गुजरात से नहीं थे, बल्कि उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश इन सब क्षेत्रों से थे, ठीक है। अगला करा अनुबंधित नेटवर्क जिसे अक्सर मजदूरों के लिए दासता की नई प्रणाली के रूप में वर्णित किया गया, ने कैरिबियन द्वीप समूह, मॉरिशस, फिजी, सिलोन और मलाया जैसे स्थानों पर रहने और काम करने की सबसे दयनीय और भयानक स्थिति पाई गई। ये भी सही है, ठीक है, ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राज्य प्रतीक के फलक के नीचे देवनागरी लिपि में उत्कीर्ण सत्यमेव जयते निम्नलिखित में से किस उपनिषद से लिया गया है? आप सभी को पता है, अक्सर पूछा जाता है ये सत्यमेव जयते ये किस उपनिषद से लिया गया है? तो आपका ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मांडुक्योपनिषद से लिया गया है, ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये मांडुक्योपनिषद जो है किस वेद का उपनिषद है? तो आपका ये अथर्ववेद का उपनिषद है। ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने भारत में रेलवे किस उद्देश्य से शुरू किया? अंग्रेजों ने भारत में रेलवे किस उद्देश्य से शुरू किया? तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण की सुविधा के लिए। किसके लिए? ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण की सुविधा के लिए भारत में रेलवे की शुरुआत की थी अंग्रेजों ने। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाए। अच्छा, भारत में पहली रेल जो है कब चली थी? तो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को पहली रेल चली थी। कहां से? तो मुंबई से थाने के बीच में चली थी। और किसके समय काल में? तो आपका डलहौजी के समय में। अक्सर पूछा जाता है तो उसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पंचशील का सिद्धांत निम्नलिखित में से क्या नहीं है? पंचशील का सिद्धांत निम्नलिखित में से क्या नहीं है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, गुट निरपेक्षता। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंचशील समझौता ये भारत और चीन के बीच में हुआ था उन्नीस सौ चौवन में, शांति समझौता था, और ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह शांतिपूर्ण अस्तित्व था, सही है। एक दूसरे की भूभागीय अखंडता और सार्वभौमिकता पर परस्पर सम्मान सही है, ठीक है। यही गुट निरपेक्षता इसका, इसका कोई संबंध नहीं है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, 1928 में बिहार में रविदास सभा का गठन किसने किया था? 1928 में बिहार में रविदास सभा का गठन किसने किया था? तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, जगजीवन राम ने। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संग्रहालयों और उनके स्थानों को सहसंबंधित कीजिए। देख लेते हैं, आशुतोष संग्रहालय, आशुतोष संग्रहालय आपका कहाँ पे है? आपका ये कोलकाता में है। प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम ये आपका कहाँ पे है? तो ये आपका मुंबई में है। के, केलिको संग्रहालय अहमदाबाद में, कहाँ पे? अहमदाबाद गुजरात में है। और राजा केलकर संग्रहालय कहाँ पे है? तो आपका ये पुणे में है, ठीक है।
अगला है अभिकथन ए, सविनय अवज्ञा आंदोलन को समाज के सभी वर्गों का समर्थन नहीं मिल सका। दूसरा कारण है अछूत स्वराज की अवधारणा से प्रभावित नहीं थे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, ए एवं आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत किससे हुई थी? तो दांडी मार्च से हुई थी, अभी हमने पीछे ही पढ़ा था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी की प्राचीन संस्कृति और आज के हिंदू धर्म के बीच जैव यानी ऑर्गेनिक संबंध का प्रमाण किस मूर्त किसकी पूजा से मिलता है? किसकी पूजा से मिलता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन टू, पत्थर, पेड़ और पशु से मिलता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शास्त्रीय नृत्यों के के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? शास्त्रीय नृत्य के बारे में कथकली कथकली कथक शैली का शास्त्रीय रूप है, गलत है। कथक शैली को शास्त्रीय नृत्य के रूप में मान्यता केवल स्वतंत्रता प्राप्त के पश्चात मिली, तो ये भी गलत है। और सत्य कौन सा इसमें? ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। शास्त्रीय नृत्यों के आठ मान्य रूप हैं, ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितने शास्त्रीय नृत्य हैं? आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। बात करें अगर हम कौन कौन से हैं, पहली बात करें मोहिनीअट्टम। मोहिनीअट्टम किस राज्य का है? ध्यान सुनिएगा, तो आपका ये केरल का है। उसके बाद आपका है कथकली। कथकली किस राज्य का है? तो ये आपका ये भी केरल का है। कथक कहाँ का है? तो ये आपका उत्तर भारत यानी उत्तर प्रदेश का है। कुचिपुड़ी की बात करें तो कुचिपुड़ी कहाँ का है? तो ये आंध्र प्रदेश का है। और भरतनाट्यम, भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु राज्य का है। और ओडिसी कहाँ का है? उड़ीसा का। मणिपुर, मणिपुर का। और सत्रिया अक्सर पूछा जाता है, सत्रिया जो है कहाँ का है? सत्रिया आपका असम राज्य का है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से किसने गाड़ी पर बम फेंका था यह मानकर कि उसमें मुजफ्फरपुर के न्यायाधीश किंग्सफोर्ड बैठे हैं? निम्नलिखित में से किसने गाड़ी पर बम फेंका था यह मानकर कि उसमें मुजफ्फरपुर के न्यायाधीश किंग्सफोर्ड बैठे हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसे ही आपका मुजफ्फरपुर बम कांड कहा जाता है। और ये कब हुआ था? तो 30 अप्रैल 1908 को हुआ था। इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, 1813 के चार्टर अधिनियम में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान नहीं है? 1813 के चार्टर अधिनियम में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान नहीं है? तो देख लेते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी का वाणिज्यिक एकाधिकार पूरी तरह से समाप्त हो गया, यही गलत हो जाएगा, यही नहीं है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया था, किसके द्वारा? 1813 के द्वारा। लेकिन चीन के साथ व्यापार और भारत के साथ चाय के व्यापार का एक एकाधिकार बरकरार रखा गया था। ठीक है, चाय के साथ और चीन के साथ जो एकाधिकार है ईस्ट इंडिया कंपनी का, वो क्या क्या बरकरार रखा गया था। अच्छा, उसे पूरी तरह से कब समाप्त किया गया था? तो उसे 1833 के एक्ट के द्वारा समाप्त किया गया था। ठीक है, इसलिए ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 1833 के चार्टर अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार भारतीय कानूनों का संकलन करने, संहिताबद्ध करने और सुधार सुधारने के लिए एक विधि आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? विधि आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लॉर्ड मैकाले की बात करें, इसे भारत में अंग्रेजी शिक्षा का क्या कहा जाता है? जनक कहा जाता है। अच्छा, 1833 चार्टर एक्ट के द्वारा तो इससे क्या हुआ था? तो बंग, जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उसे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। और भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक था। कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिक। अक्सर पूछा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहते थे? वैदिक काल में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहा जाता था? उसे बलि कहा जाता था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाए, इसको ध्यान रखिएगा, अक्सर पूछा जाता है। ठीक है, बलि एक प्रकार का राजस्व कर था जो प्रजा द्वारा स्वेच्छा से राजा को दिया जाता था तथा उसके बदले में उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी राजा लेता था। ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? देखिए पहली भारतीय पूछ रहा है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन थ्री, सरोजिनी नायडू पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी कांग्रेस की। और ये इन्होंने 1925 में जो कानपुर का अधिवेशन था उसकी अध्यक्षता सरोजिनी नायडू ने किया था। अगर पूछा जाए कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी तो 1917 में जो कोलकाता का अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता एनी बेसेंट ने किया था। किसने? एनी बेसेंट ने। और ये कांग्रेस की क्या थी? पहली महिला थी। और भारतीय पूछा जाए तो सरोजिनी नायडू थी। अच्छा, कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885 में हुई थी। किसने किया था? ए ओ ह्यूम ने किया था। अच्छा, उस समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन जो है उस समय वायसराय था। और इसके पहले अध्यक्ष कौन थे कांग्रेस के? तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे। सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, नवपाषाण स्थल बुर्ज होम के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ध्यान रखिए, नहीं पे आप जरूर ध्यान दीजिएगा। बुर्ज होम के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, बुर्ज होम में रहने वाले लोगों ने कृषि गतिविधियां अपना ली थी या पशुओं को पालतू बनाना सीख गए थे। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बुर्ज होम की बात करें, यह कश्मीर घाटी में स्थित है। बुर्ज होम से विभिन्न प्रकार के हड्डी के औजार और औजारों की खोज ही, ये भी सही है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ये तो बुर्ज होम जो है ये नवपाषाण कालीन स्थल है। कैसा स्थल है? तो नवपाषाण कालीन स्थल है, लेकिन यहाँ पे जो है कृषि के गतिविधियां शामिल नहीं थी। और यहाँ से जो है किसके साक्ष्य मिले हैं? तो मालिक के साथ कुत्तों का समाधान यहाँ से प्राप्त हुआ। किसके जो जो शव दफनाया जाता था उसके साथ कुत्तों के शव भी दफनाए जाते थे। ये कहाँ से मिला है? आपका बुर्ज होम से मिला था। ये अक्सर पूछा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं। दिल्ली सल्तनत के संदर्भ में चहलगानी शब्द के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? चहलगानी के संबंध में कौन सा कथन, देखिए इसमें पूछा है सही नहीं है कौन सा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन थ्री, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इल्तुतमिश के बाद चहलगानी अन्य मामलुक सुल्तानों के लिए एक समस्या बन गई थी। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चहलगानी की बात करें, चहलगानी की स्थापना किसने की थी? तो आपका इल्तुतमिश ने की थी। किसने की थी? तो इल्तुतमिश ने थे। और यह सल्तनत प्रकाशन प्रशासन में प्रमुख पदों पर कायम 40 तुर्कों तुर्की प्रमुखों के प्रमुखों के एक समूह को दर्शाता था, ये सही है। और इल्तुतमिश के बाद चहलगानी अन्य माम, मामलुक सुल्तानों के लिए एक समस्या बन गई थी, यही गलत हो जाएगा। ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो। इसकी स्थापना किसने? इल्तुतमिश ने की थी। अच्छा, इसको समाप्त किसने किया था? तो इसको जो है बलबन ने समाप्त किया था। किसने? बलबन ने समाप्त किया था। ठीक है, मामलुक वंश मतलब है गुलाम वंश। अच्छा, गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की थी। ठीक है, और अगर पूछा जाए कि गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है, तो इल्तुतमिश को वास्तविक संस्थापक माना जाता है और इल्तुतमिश को ही गुलामों का गुलाम कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सर सैयद अहमद खान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सर सैयद अहमद खान के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्होंने मुस्लिमों को राजनीतिक गतिविधियों में भाग लेने के लिए हतोत्साहित किया। उन्होंने मुस्लिमों को राजनीतिक गतिविधियों में भाग लेने के लिए हतोत्साहित किया। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर है। देखिए, सर सैयद अहमद खान जो है ये मुस्लिम शिक्षा पर जोर ज्यादा देते थे, राजनीतिक गतिविधियों में भाग लेने के लिए मना करते थे। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर सैयद अहमद खान की बात करें, इन्होंने अठारह में, कब? अठारह में साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की थी और 1875 में मोहम्मडन एंग्लो इंडियन की स्थापना की थी। India Mohammedan Anglo Indian school की स्थापना कब? 1875 में की थी, जो 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के रूप में बना। ठीक है, ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत सरकार अधिनियम 1935 उस समय तक लागू संसद का सबसे लंबा ब्रिटिश अधिनियम था। इस अधिनियम के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं पूछ रहा है? कौन सा कथन सही नहीं है? भारत सरकार अधिनियम के बारे में पूछ रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह अधिनियम प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली को शुरू किया था। देखिए, प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली कब शुरू हुई थी? आपका ये 1919 के एक्ट के द्वारा जो है, अधिनियम के द्वारा प्रांतों में, और इसे प्रांतों में नहीं 1935 के द्वारा केंद्र में, केंद्र में द्वैत शासन की शुरुआत हुई कब? 1935 के अधिनियम के द्वारा। ठीक है, दोनों पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। और 1935 के द्वारा जो है, जो ये प्रांतों का द्वैत शासन है उसे समाप्त कर दिया गया था, उसे केंद्र में लागू कर दिया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
सीमेंट उद्योग चूना पत्थर, कोयला और जिप्सम जैसे कच्चे माल का उपयोग करता है। सीमेंट के उत्पादन के लिए पर्याप्त बिजली के साथ इन कच्चे माल की उपलब्धता के कारण निम्नलिखित में से कौन सा राज्य उपयुक्त वातावरण प्रदान करता है? चूना सीमेंट उद्योग के लिए चूना पत्थर, कोयला वगैरह की जरूरत पड़ती है। पूछ रहा है कि इसके लिए जो है कौन कौन सा राज्य है? तो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मेघालय। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर है। देखिए मेघालय में कोयला, चूना पत्थर, लौह अयस्क, यूरेनियम जैसे समृद्ध खनिज हैं, इसलिए आपका सीमेंट उद्योग के लिए या, क्या है वातावरण प्रदान करता है मेघालय। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सौर मंडल के चार सबसे विशाल ग्रह अवरोही क्रम में है, अवरोही क्रम में पूछ रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अवरोही क्रम मतलब होता है बड़े से छोटा, तो आपका सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो आपका सबसे बड़ा बृहस्पति है, उसके बाद शनि है, उसके बाद यूरेनस है, उसके बाद नेपच्यून है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। देखिए अगर पूछा जाए, क्रम पूछा जाए, सूर्य की दूरी के अनुसार क्रम पूछा जाए, तो सबसे सूर्य की दूरी क्रम सबसे नजदीक कौन सा है? सबसे आपका बुध, उसके बाद कौन सा पड़ता है? आपका शुक्र पड़ता है, उसके बाद आपका कौन, कौन सा? पृथ्वी, उसके बाद आपका मंगल, उसके बाद बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है, उसके बाद आपका शनि पड़ता है, उसके बाद अरुण और उसके बाद वरुण। ये आपका सूर्य से क्या है, दूरी के क्रम में है। अगर पूछा जाए आ, आ, आकार के क्रम में सबसे बड़ा आपका बृहस्पति, उसके बाद शनि, उसके बाद यूरेनस, उसके बाद नेपचू, नेपच्यून यानी वरुण, उसके बाद आपका कौन सा आता है? पृथ्वी आता है, उसके बाद आपका कौन सा? शुक्र आता है, उसके बाद आपका मंगल ग्रह आता है, और सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो आपका बुध, सबसे छोटा बुध, और सबसे बड़ा कौन सा है आपका? बृहस्पति है। अच्छा, पूछा जाता है कि बृहस्पति और मंगल के बीच में क्या पाया जाता है? तो बृहस्पति और मंगल के बीच में आपका क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं। ठीक है, कौन से ग्रह? क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं बृहस्पति और मंगल के बीच में। एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, बुध, शुक्र और पृथ्वी, मंगल जो है ये चारों ग्रह हैं। कौन कौन से? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। इन, इन, इन ग्रहों को क्या कहा जाता है? इसे पार्थिव ग्रह कहा जाता है, यानी आंतरिक ग्रह इसे कहा जाता है। और बाकी जो है बृहस्पति, शनि और यूरेनस और नेपच्यून ग्रह है, इन्हें बाह्य ग्रह कहा जाता है, यानी इन्हें गैसीय ग्रह या जोवियन ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पृथ्वी की सतह से सतह की ऊंचाई बढ़ जाती है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पृथ्वी की सतह की ऊंचाई बढ़ जाती है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, उन्नयन। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर। उन्नयन मतलब होता है जमाव। आमतौर पर एक नदी प्रणाली में तलछट के जमाव के कारण यह होता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। विषुवत रेखा पर गुरुत्व के कारण त्वरण क्या होता है? विषुवत रेखा पर गुरुत्व के कारण त्वरण, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ध्रुवों पर त्वरण की त्वरण की अपेक्षा कम। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अक्सर पूछा जाता है जी का मान ध्रुव पर, ध्रुवों पर क्या होता है? तो जी का मान ध्रुवों पर क्या होता है? अधिकतम होता है। और भूमध्य रेखा पर क्या होता है? न्यूनतम होता है। ये दोनों पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नहर प्रणालियों में से किससे बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है? बिहार के क्षेत्र में किससे सिंचाई होती है? तो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा त्रिवेणी नहर। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर है। त्रिवेणी नहर जो है कहां से निकली है? तो ये आपका गंडक नदी से निकली है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दक्षिण अमेरिका की अमेजन द्रोणी बेसिन के भूमध्य रेखीय वनों को क्या कहा जाता है? दक्षिण अमेरिका की अमेजन द्रोणी के भूमध्य रेखीय वनों को क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A silva. Option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और एक प्रकार का ये उष्णकटिबंधीय वर्षावन है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, कंपास, कंपास कहाँ पाया जाता है? तो आपका ये भी दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है। और वेल्ड्स पूछा जाता है, वेल्ड्स घास के मैदान, ये आपका दक्षिण अफ्रीका में। और प्रेरीज घास के मैदान कहाँ पे? तो आपका ये अमेरिका में, यानी यूएसए। और सवाना घास के मैदान कहाँ? ये आपका अफ्रीका में। और डाउन्स पूछा जाता है अक्सर, तो डाउन्स कहाँ पाया जाता है? डाउन्स घास के मैदान, तो आपका ये ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से वह शहर या कस्बा कौन सा है जो सबसे अधिक उत्तरी अक्षांश पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Patna. Option one इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पटना जो है लगभग 25 अंश 36 मिनट उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। अब पटना का प्राचीनता नाम क्या है? तो पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? तो उदयन ने पाटलिपुत्र की स्थापना की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दिए गए कथनों को पढ़िए और सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन वन है, उच्च तापमान और भारी वर्षा की पर्यावरणीय स्थिति के तहत लैटेराइट मिट्टी का निर्माण होता है। कथन टू है, तीव्र निक्षालन के परिणाम स्वरूप ह्यूमस की मात्रा कम हो जाती है और मिट्टी में सूक्ष्म जीवों की उपस्थिति कम हो जाती है। देखिए ये दोनों सही है, तो इसका करेक्ट आंसर हो, जा, हो जाएगा आपका ऑप्शन हो जाएगा इसका दोनों कथन सही है। दोनों कथन यानी कथन वन और कथन टू के लिए स्पष्टीकरण प्रदान करता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए लैटेराइट मिट्टी जो है इसके लिए क्या होता है? अत्यधिक वर्षा तथा या अत्यधिक वर्षा और ताप जहां अधिक होता है वहां यह पाई जाती है लैटेराइट मिट्टी, और इसमें ह्यूमस की कमी पाई जाती है। ठीक है, ह्यूमस की कमी पाई जाती है और यह मिट्टी मुख्यतः केरल, कर्नाटक, असम वगैरह में पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है। और ये चाय, कहवा, सिनकोना, रबड़ मसालों के लिए क्या होती है? उपजाऊ होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता का कारण नहीं है? भारतीय कृषि में इसमें पूछा है निम्न उत्पादकता का कारण नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन सहकारी खेती। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सहकारी खेती जो है ये निम्न उत्पादकता का कारण नहीं है। देखिए सहकारी खेती होती क्या है? जिसमें उत्पादन पर राज्य का अधिकार होता है जबकि किसानों को एक वेतन दिया जाता है। भूमि पर भी सरकार का अधिकार होता है। ऐसी खेती को क्या कहा जाता है? सरकारी खेती कहा जाता है। यह मुख्यतः इजराइल, चीन वगैरह में होता है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, भारतीय मानसून को समझने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए ये भी पूछ रहा है कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, तिब्बती पठार पर उच्च दाब का बनना। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उच्च दाब का बनना नहीं, निम्न दाब का होता है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट भी करें और कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने यह सिद्ध किया कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घ वृत्ताकार है? सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घ वृत्ताकार है, ये किसने? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, केपलर। ऑप्शन क्या हो जाएगा? वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। केपलर के प्रथम नियम के अनुसार सूर्य के केंद्र बिंदु में रहने वाला प्रत्येक ग्रह दीर्घवृत्तीय कक्ष में सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ठीक है, किसने कहा? केपलर ने। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के समुद्री बंदरगाहों के बारे में सही नहीं है? भारत के समुद्री बंदरगाहों के बारे में सही नहीं पूछ रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चेन्नई एक अंतर्देशीय नदी बंदरगाह है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। यही गलत है। चेन्नई बंदरगाह की बात करें तो ये आपका कृत्रिम बंदरगाह है। कैसा बंदरगाह है? तो कृत्रिम बंदरगाह है। बाकी विशाखापत्तनम सबसे गहरा भूमि बंद और अच्छी तरह से विकसित बंदरगाह है। मुंबई विशाल प्राकृतिक और अच्छी तरह से विकसित बंदरगाह बंदरगाह वाला सबसे बड़ा बंदरगाह है। ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, बिहार में उत्पादन की दृष्टि से चावल के बाद दूसरी फसल कौन सी है? उत्पादन की दृष्टि से बिहार में पूछ रहा है चावल के बाद दूसरी फसल कौन सी है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका गेहूं। ऑप्शन क्या हो जाएगा? वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए चावल की बात करें, भारत में सर्वाधिक किस राज्य में होता है? तो आपका पश्चिम बंगाल में। गेहूं किस राज्य में होता है सर्वाधिक? तो आपका उत्तर प्रदेश राज्य में होता है। अगला है, तापीय विद्युत को पैदा करने के लिए किस प्रकार का कोयला मुख्य रूप से उपयुक्त है? तापीय विद्युत के लिए जो है मुख्य रूप से कौन सा कोयला है? तो ऑप्शन थ्री एंथ्रेसाइट। देखिए कोयला कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार का होता है। सबसे शुद्ध कोयला कौन सा होता है? एंथ्रेसाइट जो है सबसे शुद्ध होता है। इसमें आपका नाइनटीन नाइन्टी परसेंट जो है क्या होता है? कार्बन की मात्रा पाई जाती है। और हम बात करें उसके बाद कौन सा होता है? बिटुमिनस कोयला। बिटुमिनस कोयला भारत में सर्वाधिक पाया जाता है। उसके बाद का लिग्नाइट होता है, उसके बाद पीट होता है। चार प्रकार के होते हैं ये। अगला प्रश्न है, गोदावरी और कृष्णा नदी के डेल्टाओं के बीच स्थित होता है, स्थित झील है। गोदावरी और कृष्णा के नदी के डेल्टाओं के बीच कौन सा झील? तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोलेरू झील। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर। कोलेरू झील जो है ये आपका किस राज्य में है? तो ये आपका आंध्र प्रदेश राज्य में। पुलकट झील की बात करें, ये आपका आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है पुलकट झील। चिल्का झील जो है भारत की सबसे बड़ी झील है, ये खारी पानी की झील है। किस राज्य में है? आपका उड़ीसा राज्य में है। अगला प्रश्न है, यदि भारत में केंद्रीय विद्यालयों के खुलने का समय सुबह सात, साढ़े सात बजे I S T है तो चौरा चौरानवे डिग्री पूर्वी देशांतर और सीहोर में क्रमशः बहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर पर शून्य स्थानीय समय क्या होगा? देखते हैं। भारतीय मानक समय रेखा की बात करें, कितने डिग्री को कहा जाता है? तो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर क्या कहता है? तो भारतीय मानक समय रेखा कहा जाता है। यहाँ पूछ रहा है चौरानवे डिग्री, चौरानवे डिग्री की बात कर रहा है तो हम क्या करेंगे, चौरानवे डिग्री में से आपका साढ़े बयासी डिग्री अगर घटाएंगे तो कितने का अंतर आ रहा है? तो आपका साढ़े ग्यारह डिग्री का अंतर आ रहा है। तो एक डिग्री बराबर कितना होता है आप सभी को पता है, एक डिग्री देशांतर में कितना होता है आपका चार मिनट होता है। एक डिग्री देशांतर बराबर क्या होता है? चार मिनट होता है। तो साढ़े ग्यारह डिग्री देशांतर बराबर कितना हो जाएगा आपका? छियालीस मिनट हो जाएगा। और छियालीस मिनट ये चौरानवे आगे पूछ रहा है तो आपका जोड़ देंगे साढ़े सात बजे में आपका आप जोड़ेंगे आप आ, कितना मिनट, छियालीस मिनट, तो कितना आ जाएगा आपका आठ बज के सोलह मिनट आ जाएगा। उसके बाद बहत्तर डिग्री की इस तरह का हम निकाल लेंगे, साढ़े बयासी में से आपका बहत्तर अगर डिग्री घटाएंगे तो कितना आएगा आपका साढ़े दस डिग्री आएगा। साढ़े दस डिग्री गुणे कितना कर देंगे हम, चार मिनट कर देंगे तो कितना आ जाएगा आपका लगभग बयालीस मिनट आ जाएगा। तो बयालीस मिनट में से आप बहत्तर डिग्री, तो ये देखिए बयासी डिग्री है तो बहत्तर डिग्री पूछा तो पीछे जाएंगे तो घटा देंगे साढ़े सात में से, तो आपका छह बज के अड़तालीस मिनट आ जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले पढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस उद्योग को फुट लूज उद्योग कहा जाता है? फुट लूज उद्योग किसे कहा जाता है? आपका सूती वस्त्र उद्योग को। ऑप्शन क्या हो जाएगा, थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये होता क्या है फुट लूज उद्योग? एक ऐसा उद्योग जिसे संसाधनों, भूमि, श्रम, पूंजी, उत्पादन के कारकों के प्रभाव के बिना किसी भी स्थान पर स्थापित किया जा सकता है। ठीक है, ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नागपुर में वर्षा कम होती है क्योंकि सह्याद्री पर्वत के कारण यह, नागपुर में वर्षा कम होती है क्योंकि सह्याद्री के पर्वत के कारण यह, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, प्रतिपवन पार्श्व में स्थित है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए क्या होता है, सह्याद्री पर्वत जो है आप पश्चिमी घाट को कहा जाता है सह्याद्री पर्वत। सह्याद्री पर्वत यहाँ पे स्थित है तो आपका जो यहाँ पे हवाएं क्या होती हैं, रुक जाती हैं, यहाँ बारिश हो जाता है, आपका नागपुर का एक तरीके से वृक्ष छाया प्रदेश में आ जाता है, तो इसलिए ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे कम बारिश होती है। और हम बात करें अगर सह्याद्री पर्वत की, सह्याद्री पर्वत की सबसे, अगर उत्तरी उत्तरी सह्याद्री की बात करें, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कलसुबाई। कौन सी? कलसुबाई। और दक्षिण सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कुद्रेमुख है। कौन सी? कुद्रेमुख। अगर पूछा जाए दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आपका अन्नामुड़ी जो है सबसे ऊंची चोटी है दक्षिण भारत की, छब्बीस सौ पंचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है। तीनों पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। अगला मिलान करना है, देश दिए है और स्थायी पवन दिया है। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में कौन सा स्थायी पवन? तो विली विली। चीनी, चीन की बात करें टाइफून। फ्रांस में कौन सा आपका आपका मिस्ट्रल और वेस्ट इंडीज प्रभंजन या हरिकेन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वुलर झील, हरिके सांभर झील और केबुल लामजाओ में सामान्य कारक क्या है? वुलर झील, हरिके बैराज, सांभर झील और केबुल लामजाओ, तो आपका ये क्या है? आर्द्रभूमि है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आर्द्र भूमि यानी दलदल भूमि। आर्द्र भूमि की बात करें अगर हम, आर्द्र भूमि दिवस मनाया कब जाता है? तो दो फरवरी को मनाया जाता है, दो फरवरी के। और इसके लिए कन्वेंशन हुआ था रामसर कन्वेंशन, ठीक है, रामसर कन्वेंशन। और वर्तमान में कितने रामसर साइट है आपका? पचहत्तर रामसर साइट है। ये वुलर झील वगैरह वही है। वुलर झील की बात करें किस राज्य में आपका? जम्मू कश्मीर। हरके पंजाब में है। सांभर झील की बात करें आपका ये कहाँ पे है? राजस्थान में। और केबुल लामजाओ ये मणिपुर में है। ये तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, ये पॉइंट्स भी ध्यान रखिएगा, अक्सर पूछा जाता है। ठीक, वर्तमान में कितने आर्द्र भूमि है? तो आपका पचहत्तर है। अगला प्रश्न है, भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण क्या है? भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण क्या है? तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि। देखिए ये भी कारण है, लेकिन मुख्य कारण पूछ रहा है तो आपका हो जाएगा सीओ टू, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं सही है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन हो जाएगा इसका थ्री, इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैग्मा में गैस होती है किंतु लावा में नहीं। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, जब लावा बाहर आकर ठंडा होकर जम जाता है उसे क्या कहा जाता है? उसे सिंडर कहा जाता है। ठीक है, ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, देश की आर्थिक प्रगति का निर्धारण किसके आधार पर किया जाता है? देश के आर्थिक प्रगति का निर्धारण किसके आधार पर? ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा, देश की प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि के आधार पर। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नदी का अपरदन सबसे अधिक होता है। नदी का अपरदन सबसे अधिक कहाँ पे होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, नदी का तेज प्रवाह तेज होने से। आप सभी को पता है नदी का अगर प्रवाह तेज होगा तो अपरदन अधिक होगा। आगे बढ़ते हैं, जननांकी अभिलक्षणों के आधार पर भारत का वर्गीकरण जनसंख्या चक्र के किस चरण में किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, विलंबित विस्तारशील चरण में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, जब कोई शिलाखंड दबाव व कठोरता के कारण परतदार शैल में बदल जाते हैं, जब कोई शिलाखंड दबाव व कठोरता के कारण परतदार शैल में बदल जाते हैं, तो कौन सा? आपका अवसादी शैल। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कायांतरित शैल। ऑप्शन सॉरी हाँ ठीक है, अवसादी शैल, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अवसादी शैल की बात करें अपने, इसमें कौन सा आता है आपका? चूना पत्थर, स्लेट, बलुआ पत्थर, ये सब किसमें आते हैं? अवसादी शैल में आते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन से वनों की पत्तियों के गिरने का निश्चित समय नहीं होता, इसलिए वे कभी अनावृत नहीं दिखते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। और ये कहाँ पाए जाते हैं? तो आपका विषुवत रेखीय प्रदेश एवं उष्णकटिबंधीय प्रदेश में यहाँ पाई जाती है। यहाँ पे जहाँ पे क्या होता है, वर्षा अधिक होती है और ताप भी अधिक होता है, वहां ये सब पाई जाती है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। जैसे इसमें आपका रबड़, सिनकोना, बांस वगैरह सब इसी में आते हैं। ठीक, अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री की उज्ज्वला योजना किससे संबंधित है? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किससे संबंधित है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन वन, सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए एलपीजी गैस के वितरण से। ठीक है, ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसकी शुरुआत जो है एक मई, एक मई 2016 को जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बलिया उत्तर प्रदेश से किया था। अगला प्रश्न है, कृषि की एक पद्धति जिसमें व्यापक स्तर पर आधुनिक आगतों का उपयोग अधिक उत्पादकता प्राप्त करने के लिए किया जाता है क्या कहलाता है? देखिए करा आधुनिक आगतों का उपयोग करके, यानी आधुनिक टेक्नोलॉजी का उपयोग करके अधिक उत्पादकता प्राप्त करने के लिए किया जाता है, कहलाती है। तो आपका ऑप्शन थ्री वाणिज्यिक खेती, ऑप्शन क्या हो जाएगा थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जैसे आधुनिक उत्पादक मतलब आगत मतलब है आपका रासायनिक उर्वरक, गुणवत्ता, ये मतलब गुणवत्तापूर्ण बीज, कीटनाशक वगैरह का प्रयोग करके उत्पादकता बढ़ाने के लिए। ठीक है, तो ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वाणिज्यिक खेती में आपका रोपण खेती कृषि भी आती है, रोपण कृषि में आपका चाय, गन्ना, काफी, रबड़ वगैरह ये सब आते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक तरफ बाघ अभ्यारण्य दिए हैं, दूसरी तरफ राज्य दिए हैं। ठीक है, Corbett national park, Corbett national park इससे आपका पुराना नाम जिम कॉर्बेट, पुराना नाम इसका क्या है? हेली नेशनल पार्क। और वर्तमान में इसका नाम क्या हो गया आपका? रामगंगा नेशनल पार्क अभी वर्तमान में नाम हो गया है। और ये किस राज्य में है आपका? ये उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में। सुंदरवन की बात करें, सुंदरवन नेशनल पार्क आपका ये कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में। बांधवगढ़ जो है ये आपका राजस्थान में नहीं है। बांधवगढ़ कहाँ पे है आपका? ये मध्य प्रदेश में। सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य ये मध्य प्रदेश में नहीं है, कहाँ पे है आपका? ये राजस्थान में। पेरियार जो है आपका केरल में है। ठीक है, ये ये और ये सही है, बाकी ये दोनों गलत है। बांधव कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है आपका? ये राजस्थान में। कर्नाटक की बात करें आप, कर्नाटक में कौन सा है आपका? ये बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत की सर्वोच्च कानून निर्माण संस्था कौन है? यानी कानून का निर्माण कौन करता है? तो ऑप्शन थ्री संसद। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। संसद का निर्माण किससे होता है? तो राष्ट्रपति और किससे? राज्यसभा और लोकसभा मिलकर जो है संसद का निर्माण करती है। और राष्ट्रपति जो है संसद का अभिन्न अंग होता है, पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह वर्ग कौन सा है जिसके अंतर्गत सरकारी कर्मचारियों द्वारा हड़ताल से संबंधित वार्ता रणनीति आती है? आपका हो जाएगा वन इसका राइट आंसर, समुदाय, एसोसिएशन तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार। ऑप्शन क्या हो जाएगा? वन इसका करेक्ट आंसर। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस आर्टिकल में? आर्टिकल उन्नीस में। ठीक, आगे बढ़ते हैं, इसमें शांतिपूर्ण आपका हड़ताल कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिक लोकतंत्र में राजनीतिक शक्ति की शक्ति वितरित की जाती है, सत्ता के बंटवारों की व्यवस्था कई रूप ले सकती है। भारत के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? कहा आधुनिक लोकतंत्रों में राजनीतिक शक्ति वितरित की जा, की जाती है, सत्ता के बंटवारे की व्यवस्था कई रूप ले सकती है। भारत के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखते हैं इसमें कौन सा नहीं है। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। विभिन्न धार्मिक समुदायों के बीच सत्ता के विभाजन की व्यवस्था नहीं की गई भारत में। बाकी सरकार के विभिन्न अंगों के बीच शक्ति के वितरण की व्यवस्था की गई, जैसे आपका कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका अलग है। और दो या दो से अधिक राजनीतिक दलों के बीच सत्ता के बंटवारे की व्यवस्था भी की गई है, लेकिन धार्मिक समुदाय के बीच शक्तियों का विभाजन नहीं किया गया है। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, संविधान के उद्घाटन के लिए 26 जनवरी को चुना गया क्योंकि, आप सभी को पता है कई बार प्रश्न आ चुका है ये BPSC में, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन थ्री, कांग्रेस ने 1930 में स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया था, इसकी इसलिए इसी की याद में ऑप्शन क्या हो जाएगा थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपका उन्नीस सौ उनतीस को जो लाहौर अधिवेशन था उसमें आपका घोषणा किया गया था कि 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और पहली बार 1930 में आपका क्या मनाया गया था, स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। आजादी तक ये 26 जनवरी को ही आपका क्या मनाया जाता था, स्वतंत्रता दिवस मनाया। और इसी को जो है याद रखने के लिए 26 जनवरी को हमारा संविधान लागू किया गया था। हमारा संविधान बनकर तैयार कब हुआ था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हुआ था। अब पूर्णतः लागू कब हुआ था, 26 जनवरी को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल हैं? मूल कर्तव्य किसमें शामिल है? तो आपका ऑप्शन थ्री आर्टिकल 51 का में शामिल है। देखिए मूल कर्तव्य की बात करें, ये मूल संविधान में नहीं था, इसे जोड़ा कब गया है? तो इसे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा इसे जोड़ा गया। किस आर्टिकल में? आर्टिकल 51 ए में। और भाग पूछा जाए तो 4 ए में इसे शामिल किया गया। किस समिति के सिफारिश पर? तो सरदार स्वर्ण सिंह की समिति के सिफारिश पर। और ये कहां से लिया गया है? तो रूस के संविधान से यह लिया गया था। और बात करें जब जोड़ा गया था तो दस, दस क्या थे मूल कर्तव्य, वर्तमान में कितने हैं? ग्यारह। ग्यारहवां मूल कर्तव्य छियासी संविधान संशोधन 2002 के द्वारा जोड़ा गया था। ठीक, आगे बढ़ते हैं। जब लोकसभा में किसी भी दल या गठबंधन को बहुमत नहीं मिलता तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति में अपने विवेक का प्रयोग करता है। निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक प्रावधानों के तहत राष्ट्रपति के विवेक का सही उपयोग बताता है? कह रहा जब लोकसभा में किसी भी दल या गठबंधन को बहुमत नहीं मिलता तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति में अपने विवेक का प्रयोग करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन संवैधानिक प्रावधानों के तहत राष्ट्रपति के विवेक, विवेक का सही उपयोग बताता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति ऐसे नेता की नियुक्त करता है जो उसकी राय में लोकसभा में बहुमत का समर्थन कर सकता है और लोकसभा में बहुमत का समर्थन साबित कर सकता है। ठीक है, ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लोकसभा के बारे में सही है? लोकसभा के बारे में कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट देखिए, पहला करा है यह भारत के द्विसदनीय संसद का ऊपरी सदन नहीं, ऊपरी सदन नहीं है। ऊपरी सदन कौन सा आपका? राज्यसभा है। अगला, भारत के संविधान द्वारा आवंटित सदन की अधिकतम शक्ति कितना है? 545, नहीं 545 नहीं, कितना? पांच सौ बावन में है। अधिकतम कितना है? पांच सौ बावन। और वर्तमान में कितना है? अब वर्तमान में 545 है। भारत के राष्ट्रपति द्वारा एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्यों को नामित किया जाता है, यही सही है, लेकिन इसको भी जो है आप ध्यान रखिएगा, एंग्लो इंडियन जो शब्द है इसको भी आपका एक सौ चारवें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा इसे समाप्त किया गया। एंग्लो इंडियन जो आपका दो नियुक्त किए जाते थे इसको भी समाप्त किया गया। किस संविधान संशोधन के द्वारा? एक सौ चारवें संविधान संशोधन के द्वारा। लेकिन ध्यान रखिए, अगर पूछा जाए विधेयक पूछा है तो एक सौ छब्बीसवें विधेयक के द्वारा। विधेयक जो है एक सौ छब्बीसवां था और जब ये पारित हो गया अधिनियम कब बना, कौन सा बना? एक सौ चारवां संविधान संशोधन अधिनियम बना। देखिए एक सौ छब्बीस भी दिया हो तो आप इसको भी ध्यान रखिएगा। एक सौ चारवां अधिनियम और एक सौ छब्बीसवां क्या था आपका विधेयक था। ठीक है, कितने पहले चुने जाते थे? तो दो चुने जाते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत का संविधान देश के, देश को इस रूप में वर्णित करता है। भारत का संविधान देश को किस रूप में? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन वन राज्यों का संघ। ऑप्शन क्या हो जाएगा? वन इसका करेक्ट आंसर। भारत राज्यों का संघ है, किस आर्टिकल में? आर्टिकल वन में कहा गया है। आगे बढ़ते हैं, भारत का राष्ट्रपति चुना जाता है। भारत का राष्ट्रपति चुना जाता है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित और सदस्य सदस्यों, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा। देखिए जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है इसके लिए आपका एक निर्वाचक मंडल बनाया जाता है। ये किस आर्टिकल में निर्वाचक मंडल? आर्टिकल चौवन में। अगर राष्ट्रपति की पद की बात करें तो आर्टिकल बावन में है। ठीक है, आर्टिकल तिरपन में क्या है? तो आर्टिकल तिरपन में कार्यपालिका का प्रमुख राष्ट्रपति होगा, ये आर्टिकल तिरपन में है। और आर्टिकल चौवन में आपका निर्वाचक मंडल है। और निर्वाचक मंडल में इसमें शामिल कौन कौन होता है अक्सर पूछा जाता है, तो आपका राज्यसभा, लोकसभा प्लस विधानसभा, प्लस विधानसभा के क्या होते हैं आपका निर्वाचित सदस्य, मनोनीत नहीं निर्वाचित सदस्य, प्लस आपका दिल्ली और पांडुचेरी के आपका केंद्र शासित प्रदेश के आपका क्या होते हैं इसके निर्वाचित सदस्य में शामिल लेते हैं। राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा और दिल्ली और पांडुचेरी, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। दिल्ली और पांडिचेरी को इसमें जो है सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा निर्वाचक मंडल में शामिल किया गया था। ठीक, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से दो कथन में पंचायती राज व्यवस्था के कार्यान्वयन की सही तस्वीर पेश नहीं कर रहे हैं। दो कथन भारतीय राज व्यवस्था के कार्य कार्यान्वयन की सही तस्वीर पेश नहीं कर रहे हैं। कौन कौन से कथन है देखते हैं। पंचायती राज ने भारतीय लोकतंत्र में महिलाओं के महिलाओं के प्रतिनिधित्व और उपस्थिति को बढ़ाया, सही है। अगला, राज्यों ने पंचायती राज संस्थानों को महत्वपूर्ण शक्तियां हस्तांतरित की, यही सही, यही हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला है पंचायती राज व्यवस्था को पर्याप्त संसाधन दिए गए, ये भी ना बी और सी, ठीक है, आपका हो जाएगा बी और सी। पंचायती राज की हम बात करें, पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा का प्रदान किया गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा इसे क्या किया गया था, संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। और किस अनुसूची में शामिल किया गया, इसे ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल किया। और ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय आपका उनतीस विषय शामिल थे। अगर हम बात करें नगर पालिका की, नगर पालिका को किस संविधान संशोधन, तो चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा। किस अनुसूची में, तो बारहवीं अनुसूची में। इसमें कितने विषय हैं, इसमें आपका अट्ठारह विषय हैं। ठीक है, इस प्रश्न का हो जाएगा option two B and C.
दोस्तों इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम से ले लीजिएगा, ठीक है, वहां से एक बार आप खुद से सॉल्व कर लीजिएगा सारा। अगला प्रश्न है, ग्राम पंचायत के चुने हुए सदस्य उप मुखिया का चुनाव करते हैं। उप मुखिया के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? इसमें पूछ रहा है कौन सा सही नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, उप मुखिया के निर्वाचन में मुखिया मतदाता नहीं होगा, यही यही गलत है, मतदाता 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 हो सकता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा थ्री, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप में इसके व्यवहार का निषेध करता है? अस्पृश्यता का अंत यानी छुआछूत, कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल सत्रह। ऑप्शन क्या हो जाएगा टू, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये क्या है आपका मूल अधिकार है। मूल अधिकार की बात करें, भाग किसमें है? भाग तीन में, आर्टिकल बारह से पैंतीस कहां से लिया गया है? तो आपका अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। पहले जो है जब मूल संविधान पूछा जाए तो सात मूल अधिकार थे, वर्तमान कितने हैं? छह मूल अधिकार है। तो आर्टिकल इकतीस जो था संपत्ति का आधार का अधिकार, इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसे हटा दिया गया और यह किसमें शामिल किया गया है? तो आर्टिकल तीन सौ ए में शामिल किया गया। ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान की समवर्ती सूची में शामिल है? समवर्ती सूची की बात कर रहा है। समवर्ती सूची क्या होता है? इसमें आपका केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों कानून बनाते हैं। इसमें कौन सा हो जाएगा आपका? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए और डी, ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी वन, ट्रेड यूनियन, विवाह, दत्तक ग्रहण और उत्तराधिकार, ये सब किसमें? समवर्ती सूची में। जनसंख्या नियंत्रण, श्रम कल्याण और जंगली जानवर का संरक्षण, ये भी आपका समवर्ती सूची में। अक्सर पूछा जाता है शिक्षा किसका विषय है, तो शिक्षा भी आपका समवर्ती सूची का विषय है। तीन सूचियां हैं, कौन कौन सी? केंद्र सूची, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। केंद्र सूची पर केंद्र विषय, राज्य सूची पर राज्य और समवर्ती सूची दोनों। केंद्र सूची में वर्तमान में सौ विषय हैं और राज्य सूची में वर्तमान में आपका इकसठ विषय है और समवर्ती सूची में आप वर्तमान में बावन विषय हैं, ठीक है। और इन जो तीनों अनुसूचियां हैं, किस आ, तीनों सूचियां हैं, ये किस अनुसूची में है? तो ये आपका संविधान के सातवीं अनुसूची में है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन भारत के मिनी संविधान के रूप में जाना जाता है? मिनी संविधान किसे कहा जाता है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन को कहा जाता है। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बयालीसवें संविधान संशोधन कब हुआ था? आपका उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था और इसी के द्वारा मूल कर्तव्य जोड़ा गया था। और प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, समाजवादी अखंडता और कौन सा? पंथ निरपेक्ष, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ग्राम सभा के सचिव के लिए सही नहीं है? ग्राम सभा के सचिव के लिए कौन सा सही नहीं है? तो पहला है, पहला करेक्ट आंसर हो जाएगा, ग्राम सभा में एक सचिव होता है जो ग्राम पंचायत का भी सचिव होता है। ये ग्राम पंचायत नहीं, ग्राम सभा का सचिव होता है। वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अल्पकालीन अध्यक्ष का कार्य कौन होता है? अच्छा, अच्छा, अल्पकालीन अध्यक्ष का क्या कार्य होता है? अल्पकालीन अध्यक्ष का कार्य क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वन, अध्यक्ष के न होने पर सदन की कार्यवाही का संचालन करता है अल्पकालीन अध्यक्ष। अच्छा, जब अध्यक्ष नहीं होता है तो कौन करता है? उपाध्यक्ष। जब उपाध्यक्ष नहीं होता है तो जो वरिष्ठ होता है वो करता है, वन उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, भारत का संविधान अपना प्राधिकार किससे प्राप्त करता है? भारत का संविधान अपना प्राधिकार किससे प्राप्त करता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, भारत की जनता से। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रस्तावना में शुरुआत किया गया है कि हम भारत के लोग, ठीक है, इसलिए ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली काफी हद तक ब्रिटिश संसदीय प्रणाली पर आधारित है। इसके संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कह कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ब्रिटिश राजतंत्रीय प्रणाली के स्थान पर भारत में क्या है? गणतंत्रीय प्रणाली है। ब्रिटिश में कैसे आपका राजतंत्रीय प्रणाली है, भारत में आपका गणतंत्रीय प्रणाली, मतलब राज्य का प्रमुख चुना जाता है। वहां पे क्या होता है? राज्य का प्रमुख क्या होता है? वंशानुगत होता है, आपने राजा सुना होगा। और यहाँ पे क्या होता है? भारत में राष्ट्रपति का क्या होता है? चुनाव होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य निर्वाचित निर्वाचन आयोग के संदर्भ में कार्य क्षेत्र में नहीं आता है? निर्वाचन आयोग के कार्य क्षेत्र में कौन सा नहीं आता? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव क्या कहता है? देखिए, भारत के जो प्रधानमंत्री होता है इसका चुनाव नहीं होता है, इसकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति करता है, इसकी नियुक्ति होता है। बाकी लोकसभा का चुनाव कौन करवाता है? आपका निर्वाचन आयोग करवाता है। निर्वाचन आयोग की बात करें, निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को इस, इसकी स्थापना हुई थी, इसलिए 25 जनवरी को क्या मनाया जाता है? आपका मतदाता दिवस मनाया जाता है। सारे पॉइंट्स ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं लास्ट, यदि संविधान के अनुसार भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित कर दिया गया है तो इसका तात्पर्य निम्नलिखित में से क्या है? धर्मनिरपेक्ष की रात की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन थ्री, इसका राइट आंसर हो जाएगा। राज्य धर्मों को नागरिक का निजी मामला समझता है और इस आधार पर कोई भेदभाव नहीं करता। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका राइट आंसर। भारत धर्मनिरपेक्ष नहीं, पंथ निरपेक्ष, ठीक है, सही वर्ड इसका आपका पंथ निरपेक्ष है, ठीक है, ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर। और ये पंथ निरपेक्ष जो है आपके संविधान संशोधन के द्वारा, तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा इसे जोड़ा गया था प्रस्तावना में, ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.